Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, उन स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो lockdown के कारण अदर स्टेट में फंसे हुए हैं और वो अभी अपने घर जाना चाहते हैं। राजस्थान के KOTA शहर में अभी NEET और JEE main की तैयारी करने वाले बहुत सारे स्टूडेंट फंसे हुए हैं जो अदर स्टेट के रहने वाले हैं और lockdown के कारण वो अपने घर नहीं जा पाए थे। तो राजस्थान गवर्नमेंट ने एक सेवा शुरू की है जिसके तहत बाकी स्टेट के स्टूडेंट राजस्थान से अपने घर जा सकते हैं और राजस्थान के स्टूडेंट जो अदर स्टेट में फंसे हुए हैं वो भी राजस्थान में आ सकते हैं। वैसे तो बाकी स्टेट के लिए भी इस प्रकार की फैसिलिटी शुरू करने का गृह मंत्रालय ने ऐलान कर दिया है और एक नोडल एजेंसी गठित की है जो काम बखूबी करेगी, लेकिन राजस्थान गवर्नमेंट द्वारा ये काम स्टार्ट हो चुका है। आपको ई मित्रा की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद आपसे संपर्क करके आपको अपने होम स्टेट में भेजा जाएगा। तो इस वीडियो के जरिए मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप भी राजस्थान में फंसे हुए हैं तो अपने घर जाने के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करें। तो सबसे पहले आपको e Mitra dot Rajasthan dot G O V dot in type करना है गूगल में, और जैसे ही आप गूगल में टाइप करोगे इस प्रकार की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये ई मित्रा की वेबसाइट है राजस्थान की। इसमें नीचे जो रेड में लिखा है रजिस्ट्रेशन फॉर माइग्रेंट और इसमें check status for migrant registration लिखा है। हमने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर माइग्रेंट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस खुल के सामने आएगा। मैं अगर आप इसको मोबाइल में ओपन कर रहे हैं तो यहाँ से डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर लेंगे तो इस प्रकार से ये इंटरफेस आ जाएगा। लैपटॉप में इस प्रकार से करने की आवश्यकता नहीं है। अब ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो चुका है। इसमें ऊपर माइग्रेंट मूवमेंट लिखा है। इसमें दो तरह के ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहले है इनवार्ड आवक, यानी कि जो राजस्थान में आना चाहते हैं दूसरे स्टेट में फंसे हुए हैं। इसके बाद में दूसरा है आउटवर्ड जावक, यानी कि आप अदर स्टेट में जाना चाहते हैं, राजस्थान में फंसे हुए हैं, जैसे KOTA में फंसे हुए हैं और बिहार बंगाल में जाना चाहते हैं तो आपने आउटवर्ड पर क्लिक करना है। मैं यहाँ आपको आउटवर्ड पर क्लिक करके एक बार इस फॉर्म को कैसे फिल करना है वो बता देता हूँ। अब आपने आउटवर्ड पर क्लिक करने के बाद में सोर्स एड्रेस पर क्लिक करना है, यानी कि अभी आप कहाँ हैं, कहाँ से जाना चाहते हैं, राजस्थान की कौन सी जगह से जाना चाहते हैं। इसमें दो ऑप्शन दिए गए हैं, रूरल और अर्बन। अगर आप ग्रामीण एरिया से जाना चाहते हैं तो रूरल पर क्लिक करना है, अगर शहरी क्षेत्र से जाना चाहते हैं तो अर्बन पर क्लिक करना है। तो आप KOTA में हैं मान लो, तो अर्बन में हैं तो अर्बन पर क्लिक कर दिया है। स्टेट ऑलरेडी सेलेक्ट राजस्थान में है, राजस्थान आ रहा है। यहाँ से आपने डिवीजन सेलेक्ट कर लेना है, तो मैं यहाँ KOTA डिवीजन सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद में डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट में KOTA सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद में तहसील सेलेक्ट करना है, तो तहसील मैंने यहाँ सेलेक्ट कर दी है कोई भी, जो ये KOTA की तहसील है वो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर दी है इसमें। इसके बाद में तहसील सेलेक्ट करने के बाद में आपने यहाँ म्युनिसिपलिटी सेलेक्ट करना है, तो यहाँ KOTA सेलेक्ट कर दिया है। और यहाँ एड्रेस आपने जहाँ आप रह रहे हैं, कौन से हॉस्टल में रह रहे हैं, वो आपने यहाँ एड्रेस फिल करना है। तो मैं यहाँ एड्रेस के तौर पर मैंने यहाँ KOTA ही लिख दिया है इसमें। अभी आप कहाँ तक जाना चाहते हैं तो यहाँ इसमें ये आगे वाले कॉलम में ये भरना है। तो स्टेट भरना है आपको, कौन से स्टेट में जाना चाहते हैं। तो मान लो मैं बिहार में जाना चाहता हूँ, डिस्ट्रिक्ट भरना है आपने बिहार का, मैंने यहाँ डिस्ट्रिक्ट भर दिया है औरंगाबाद। औरंगाबाद भरने के बाद आपने एड्रेस भरना है कि औरंगाबाद में आपने कहाँ जाना है। हो गया। अभी आपने अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन भरनी है यहाँ पर। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन में आपने यहाँ नेम भरना है अपना। जैसे मैं यहाँ पर नेम भर दिया अपना, जो भी नेम है आपका वो आप यहाँ नाम भर सकते हैं। नाम भरने के बाद में आपने जेंडर भरना है। जेंडर भरने के बाद में आपने एज भरनी है, आपकी कितनी एज है वो मैंने यहाँ एज भर दिया है यहाँ पर। अगर आप इसमें एक से ज़्यादा जाना चाहते हैं, दो तीन चार जाना चाहते हैं तो ऐड माइग्रेंट पर क्लिक कर दें, अदरवाइज ऐसे ही रहने दें। इसके बाद आप अपने मोबाइल नंबर भरें। यहाँ पर मैंने यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर भर दिए हैं। ये मोबाइल नंबर भरने के बाद में आपने यहाँ ओवन ट्रांसपोर्ट अवेलेबल, अगर आप अपने ट्रांसपोर्ट से जाना चाहते हैं, अपने गाड़ी से जाना चाहते हैं तो इसमें यस करना है। अगर आप गवर्नमेंट के ट्रांसपोर्ट में जाना चाहते हैं तो ये गवर्नमेंट आपकी ये व्यवस्था करेगी कि आपको कैसे भेजना है। तो अगर आप अपने ट्रांसपोर्ट में जाना चाहते हैं तो यस पर क्लिक कर दें। जैसे ही यस पर क्लिक करेंगे इसमें व्हीकल टाइप पूछेगा आपसे। तो व्हीकल टाइप पूछने के बाद में आप यहाँ व्हीकल भर दें, कौन सा आपका टू व्हीलर है या फोर व्हीलर है। मैंने यहाँ फोर व्हीलर भर दिया है। इसके बाद में आपने उसका रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है। अगर आप पब्लिक के, के लिए यहाँ नो भरते हैं तो इस प्रकार की डिटेल आपको भरनी नहीं है। तो इस प्रकार से आप ये रजिस्ट्रेशन नंबर भर दें। इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर भरने के बाद में आपने यहाँ पर इस पर क्लिक करना है, चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे, आपके पास में जो आपने फ़ोन नंबर दिया है उस फ़ोन पर आपके पास में इंफॉर्मेशन आएगी कि आपने कैसे जाना है। ये फॉर्म भरते ही आप ये न समझें कि आपका रजिस्ट्रेशन होते ही आप जा सकते हैं। आपके पास में कंफर्मेशन मेल आएगा या आपके मोबाइल पर सूचना आएगी, उसके तहत आगे आपने कार्रवाई करना है। अगर आप अदर स्टेट में हैं और राजस्थान में आना चाहते हैं तो इनवर्ड पर क्लिक करना है आपको। इनवर्ट पर क्लिक करने के बाद में आपने स्टेट, जहां जिस स्टेट में है वो स्टेट भरना है कि कौन से स्टेट से आप आना चाहते हैं। मान लो मैं आंध्र प्रदेश से आना चाहता हूं, वहां का आपने डिस्ट्रिक्ट भरना है, कोई भी डिस्ट्रिक्ट जिस डिस्ट्रिक्ट से आना चाहते हैं, और उसके बाद में आपने एड्रेस भर देना है।
एड्रेस भर देने के बाद में जो सेकंड ऑप्शन है उसमें भी सेम आपने राजस्थान में आना चाहते हैं, अभी कौन से डिवीज़न में आना चाहते हैं ये भरना है और डिवीज़न के बाद में डिस्ट्रिक्ट भरना है। इसमें डिस्ट्रिक्ट भरने के बाद में इसमें आगे आपको तहसील सेलेक्ट करनी है। तहसील सेलेक्ट करने के बाद में आपने पंचायत सेलेक्ट करनी है। पंचायत सेलेक्ट करने के बाद में आपने एड्रेस यहाँ देना है कि इस पंचायत में आप कौन सी जगह आना चाहते हैं। तो इस प्रकार से आप इसको फिल करें। इसके बाद में बेसिक इन्फॉर्मेशन में सेम जो हमने पहले डाली थी वो बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल दें। इसके बाद में मोबाइल नंबर वगैरह डाल के आप इसमें फिर ये इस पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके सबमिट करेंगे। तो इस प्रकार से ये फॉर्म फिल हो जाता है। आप अपने मोबाइल से भी ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, लैपटॉप या कंप्यूटर से भी फॉर्म फिल कर सकते हैं आप। इसमें हेल्पलाइन नंबर भी दिए गए हैं, उस हेल्पलाइन नंबर पर आप बात भी कर सकते हैं। इसके बाद में जो आपने ये रजिस्ट्रेशन किया है इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। इसमें आगे check status for migrant registration लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जैसे ही आप ये रजिस्ट्रेशन सबमिट करेंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन रिसिप्ट मिलेगी। या तो उसके रिसिप्ट नंबर डालें आप या फिर मोबाइल नंबर डाल दें यहाँ पर और सबमिट करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन का अभी क्या स्टेटस है ये आपको यहाँ पर बता देगा। तो दोस्तों ये जानकारी थी कि किस प्रकार से आपने रजिस्ट्रेशन करना है अपने घर जाने के लिए। तो इस प्रकार की और कोई अपडेट मिलेगी तो हम आपको सूचित कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।